इंटरनेट से इस वीडियो को देखने वाले सभी लोगों को नृपन का सादर प्रणाम। इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेसिक लेवल जानकारी दूंगा Fundamental Investing के बारे में। अब Fundamental Investing में हम लोग एक बिजनेस का फाइनेंशियल हेल्थ एनालाइज करते हैं ताकि हम उसके स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकें। अब फाइनेंशियल हेल्थ एनालाइज करने के लिए हम उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू देखते हैं, मार्केट वैल्यू देखते हैं, क्वांटिटेटिव फैक्टर्स देखते हैं, क्वालिटेटिव फैक्टर्स देखते हैं या इकोनॉमिक फैक्टर देखते हैं, या ये सारे के सारे देखते हैं। अब इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है? इंट्रिंसिक वैल्यू एक बिजनेस का एक्सपेक्टेड वैल्यू है उसके फ्यूचर में। अब आप सोचिए कि आपको लगता है करंट में कि एक बिजनेस पाँच करोड़ का है, दस साल के बाद ये बिजनेस आपके कैलकुलेशन के हिसाब से पचास करोड़ का हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे कि ये पचास करोड़ में से आप दस साल का इन्फ्लेशन काट लेंगे और अगर ये बुक वैल्यू के ऊपर आता है तब आप उस स्टॉक को खरीदते हैं। तो ये इंट्रिंसिक वैल्यू की मदद से खरीदने का तरीका होता है। दूसरा जो है इकोनॉमिक फैक्टर, इकोनॉमिक फैक्टर वो है जिससे हमारी स्पेंडिंग हैबिट बदल जाती है। जैसे कल अगर दूध के भाव में सौ रुपये की बढ़ोतरी हो गई तो जितने भी लोग जो चाय दूध वगैरह पीते हैं उन लोगों को अपने दूध खरीदने के तरीके में बदलाव करना होगा। अब बात ऐसी है कि इकोनॉमिक फैक्टर किसी के कंट्रोल में नहीं होते हैं। मार्केट में सप्लाई डिमांड बदल गई, कभी पे गवर्नमेंट पॉलिसी आ गई, नए टैक्सेस लागू हो गए, ये किसी के भी कंट्रोल में नहीं होते। इसी तरह इकोनॉमिक फैक्टर्स बिजनेस के भी कंट्रोल में नहीं होते। पर कभी-कभी इकोनॉमिक फैक्टर हमारे लिए फ़ायदे के सौदा होता है, क्योंकि समझिए कि कल जाके अगर टैक्स कट गया किसी चीज़ के ऊपर में और उसकी भाव पच्चीस परसेंट से कम हो गए तो ये आपके लिए फ़ायदे का सौदा होगा। इसी तरह इकोनॉमिक फैक्टर्स एक बिजनेस को भी फ़ायदा दे सकते हैं। तो इकोनॉमिक फैक्टर्स की वजह से बिजनेस का अपना इकोनॉमिक साइकिल भी ट्रिगर हो सकता है और जब ऐसा होता है तब मैं उसके स्टॉक को बाय करता हूँ। ये मेरा पर्सनल तरीका है स्टॉक का analysis करके स्टॉक बाय करने का। इसके बाद होता है क्वालिटेटिव analysis. एक बात ध्यान में रखिए, क्वालिटेटिव analysis पूरी तरह एक्सपीरियंस बेस है। इसका मतलब यह है कि जितने भी लोग जो बिजनेस मैनेजमेंट फील्ड के हैं उन वही लोग क्वालिटेटिव analysis एक्चुअली कर सकते हैं। मैं तो यह कहूँगा बहुत सारे लोग जो उस फील्ड के हैं वो भी कर नहीं सकते, क्योंकि एक्सपीरियंस काफ़ी लगता है। इसमें आपको ये बात समझ में आना बहुत ज़रूरी है कि अलग-अलग बिजनेस अलग-अलग तरीके से कैसे काम करते हैं। इससे आपको बिजनेस का वर्क एथिक पता चलता है और बिजनेस की प्रॉमिस पे डिलीवर करने की यानी परफॉर्मेंस डिलीवर करने की जो एबिलिटी है वो पता चलती है। तो जनरल इन्वेस्टर तो मैं ये कहूँगा कि सिर्फ सपने में रहते हैं कि हम लोग ऐसा कर सकते हैं, पर मेरा नहीं मानना है कि जनरल इन्वेस्टर सच में क्वालिटेटिव analysis कर सकता है। उसके बाद आता है क्वांटिटेटिव analysis. क्वांटिटेटिव analysis में हम न्यूमेरिकल डेटा वगैरह देते हैं, कैलकुलेशन करते हैं, पी रेशियो वगैरह ये सारी चीज़ें चीज़ होते हैं, सब क्वांटिटेटिव analysis में आती है। तो एक बात ध्यान में रखिए कि जब आप फंडामेंटल analysis के नाम पे स्पेसिफिक नंबर ढूंढ रहे होते हैं, जैसे लो पी, डेट वगैरह, तो आप फंडामेंटल analysis का तरीका नहीं ढूंढ रहे, आप चीप ट्रिक ढूंढ रहे हैं। चीप ट्रिक फंडामेंटल analysis में एग्जिस्ट नहीं करती। अगर आपने डेफिनेशन गौर से सुनी होगी तो एक बार ध्यान में रखिए हम लोग क्या क्या कैलकुलेट कर रहे हैं। Intrinsic value, economic factor, quantitative factors, qualitative factors, और इनमें से बहुत सारी चीज़ें तो अपने आप में एक एजुकेशनल फील्ड है। मोस्टली जितने लोग analysis करते हैं इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करते और पॉसिबल नहीं है सब लोगों का कि ये सारे के सारे फैक्टर्स देखते हुए वो analysis कर सके। इसी वजह से सब लोग अपना बेसिक थ्योरी तैयार करते हैं जिसके ऊपर में वो ये पता करते हैं कि एक बिजनेस किस तरह फाइनेंशियली सक्सेसफुल हो सकता है। इस थ्योरी को पकड़ के हम लोग जो भी सब्जेक्ट में हमारा मास्टरी है उसको उसके ऊपर लगाते हैं, जिसकी वजह से हमें ये पता चलता है कि ये बिजनेस आगे जाके फायदे का सौदा हो सकता है या नहीं। जैसे कि बेंजामिन ग्राहम ऐसा मानते थे कि बिजनेस को सक्सेसफुल होने के लिए जितने चलने को पैसा लगते हैं उससे ज़्यादा बनाना चाहिए, इसलिए वो उस बिजनेस का इंट्रिंसिक वैल्यू कैलकुलेट करते थे। क्योंकि अगर एक बिजनेस अपने कुल जितना पैसा लगता है चलने के लिए उससे ज़्यादा बना रहा है, इसका मतलब आगे जाके ये बिजनेस बड़ा बनेगा। और अगर बिजनेस के बड़े होने की कैपेसिटी है तो उसका स्टॉक investing वर्दी है, तो वो उसके फाइनेंशियल चेक करते थे। और अगर बिजनेस की इंट्रिंसिक वैल्यू उसके मार्केट वैल्यू से ज़्यादा आती थी तभी वो स्टॉक को बाय करते थे। तो एक बात ध्यान में रखिए कि जितने भी जो नंबर्स होते हैं, ये मैथमेटिकल्स नंबर, पी रेशो, उसके बाद में आपके डायग्राम्स वगैरह स्टैटिस्टिकली जो आप कैलकुलेट करते हैं, ये सब आपके लिए उसी समय काम के हैं जब आपको पता हो कि आप थ्योरेटिकली किस तरह के बिजनेस पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। पीटर लिंच के पास बिजनेस में मास्टर्स डिग्री थी। उनका ऐसा मानना था कि बिजनेस वही सक्सेसफुल है जिसके प्रोडक्ट की मार्केट में ज़्यादा डिमांड है या जिसके प्रोडक्ट मार्केट में पॉपुलर है। उसी हिसाब से उनका analysis मेथड बना था। वॉरेन बफेट मानते थे कि एक अच्छा बिजनेस यानी जिसका मैनेजमेंट बहुत अच्छा है वही बिजनेस आगे जा सकता है, इसलिए उनका ज़्यादातर जो मेथड होता था क्वालिटेटिव होता था और क्वांटिटेटिव को उनके तरफ से कम वेटेज हुआ करता था। आज भी उनका मेथड वैसा ही है और क्योंकि वो क्वालिटेटिव मेथड को ज़्यादा भाव देते हैं इसलिए कोका कोला के शेयर जब उनके यहाँ के ग्रेट डिक्लाइन में काफ़ी गिरे थे तो वो अकेले इन्वेस्टर थे जो हर बार स्टॉक गिरने पे उसके स्टॉक बाय करते थे, क्योंकि उनको पूरा भरोसा था कि कोका कोला कहीं ना कहीं से मैनेज कर लेगा वापस रेट कम बैक करने का। डेफ्रस और विलियम ओनील बिजनेस के एक्सपांशन प्लान के ऊपर इन्वेस्ट करते थे। उनके सारे के सारे खरीदे हुए स्टॉक हाई पी स्टॉक ही होते थे और इसके बावजूद वो लोग वॉल स्ट्रीट पे काफ़ी पैसा कमा सके।
बिल मिलर के पास में भी इकोनॉमिक्स में ऑनर्स डिग्री थी, जिसके वजह से वो ट्रेडिशनल और बिहेवियर इकोनॉमिक्स को अप्लाई करते थे अपने investing मेथड के ऊपर में, और वो हर तरह का स्टॉक खरीद सकते थे। ऐसा भी स्टॉक जो बुक वैल्यू के नीचे चल रहा है, ऐसा जो बुक वैल्यू के 10 से 15 गुना ऊपर चल रहा है, ऐसा भी जो टर्न अराउंड चल रहा है, और ऑलमोस्ट ज़्यादातर स्टॉक में वो अपना प्रॉफिट निकालते थे। बात ऐसी थी कि उन्होंने लगातार 15 साल स्टॉक मार्केट में आउट परफॉर्म किया था मार्केट इंडेक्स को और बाकी के जितने भी उनके कंपटीशन थे उनको। मेरा जो मेथड है investing का वो ज़्यादा करके बिल मिलर, पीटर लिंच और विलियम ओनील के मेथड से मैच करता है। मैच करता है बोले तो उनका डेरिवेटिव है, उनके investing मेथड के ऊपर ही मैंने अपना investing मेथड बनाया है। अब मैं उन लोगों से मिला हूँ जिन लोगों का मानना है कि पीटर लिंच और विलियम ओनील के मेथड आज के ज़माने में काम नहीं करते, और इसकी वजह यह है कि बहुत सारे लोगों को उनका investing आइडियोलॉजी समझा नहीं, इसलिए वो लोग क्या करते हैं कि सिर्फ मैथमेटिकल मैच ढूंढते हैं। एक बात ध्यान में रखिए कि आपको सिर्फ मैथमेटिकल मैच नहीं ढूंढना है, आपको आइडियोलॉजिकल मैच ढूंढना है, उनका थ्योरेटिकल मैच बिजनेस आपको ढूंढना है। आपको मैथमेटिकल मैच 100% कभी नहीं मिलने वाला, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि एक बार मैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम पे गया था और वहाँ पे टैंकर आता है पेट्रोल का डिलीवरी देने के लिए, तो उस पर बड़ा सा एचपी का लोगो था और साथ में लिखा था अग्रवाल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन। अब सोचने वाली बात यह थी कि एचपी के टैंकर के ऊपर में दूसरे कंपनी का नाम क्यों है। जब मैंने जाके चेक किया तो पता चला कि अग्रवाल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन बीएसई पे और एनएसई दोनों पे लिस्टेड है और ये लोग पेट्रोल सप्लाई करते हैं, एलपीजी सप्लाई करते हैं और हर वो चीज़ जो फ्लेमेबल है, केमिकल में आता है, उसको सप्लाई करते हैं। उनके क्लाइंट लिस्ट में हिंदुस्तान पेट्रोलियम, भारत पेट्रोलियम और इंडियन ऑयल जैसे क्लाइंट भी थे। फंडामेंटल चेक करने के बाद पता चला कि इन लोगों का 4-5 साल से बिल्कुल कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है और ये लोग जितना पैसा लगता है खुद को चलने के लिए उससे ज़्यादा ही पैसा बना रहे हैं। एक हिसाब से ये बिजनेस ने आइडियोलॉजिकली बेंजामिन ग्राहम के investing आइडियोलॉजी को मैच कर लिया। तो अग्रवाल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन बाय करने लायक बिजनेस था बेंजामिन ग्राहम के investing आइडियोलॉजी की मदद से। दूसरी बात ऐसा है कि अगर हम उनका क्लाइंटेल देखते हैं तो Hindustan petroleum, Bharat petroleum and Indian oil जैसी बड़ी कंपनी इनके साथ काम कर रही है। इसका मतलब यह है कि इनकी जो भी सर्विसेज है ये टैंकर सप्लाई करने की, ये बहुत पॉपुलर हो रही है उनके कस्टमर्स में, क्योंकि ये हमारे देश के सबसे बड़े बड़े पेट्रोलियम कंपनी के, जिससे अगर आप सोचेंगे तो पीटर लिंच के भी आइडियोलॉजी को मैच कर गई कि बिजनेस के जो प्रोडक्ट्स है वो अपने कस्टमर में पॉपुलर हो रहे हैं। सितंबर 2016 में उसने अपना रेजिस्टेंस ब्रेक किया और फ्रेश 52 वीक हाई बनाया, जिससे वो विलियम ओनील के investing आइडियोलॉजी को भी मैच कर लिया।
और उसी 52 वीक के साथ में अग्रवाल इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन का इकोनॉमिक ट्रिगर भी था, तो मैंने उसके बैलेंस शीट देखी थी, इसी वजह से मैंने उसको बाय कर लिया। 237 पे मैंने उसको बाय किया था और वो थ्री फोल्ड मल्टीप्लाई हो गया है। इसी तरह से जब मैं गाड़ी सर्विसिंग कराने गया था तो रिकॉटो नाम का स्टॉक मुझे मिला उसी वजह से। जब हम लोग मेरे फ्रेंड का कार डेकोर कराने गए थे, वहाँ से हमने हरिता सीट के बारे में पता किया। प्रॉब्लम ऐसी है कि अगर आप मैथमेटिकल मैच के तौर पे स्टॉक ढूँढने निकलेंगे तो आपको मिलेगा नहीं, आपको आइडियोलॉजिकल मैच ढूंढना पड़ेगा और आइडियोलॉजिकल मैच के ऊपर में आपको किसी तरह मैथमेटिकल मैच जोड़ना होगा। मैंने ऑलमोस्ट हर जो बुक पढ़ी है investing के ऊपर में उसका investing मेथड ट्राई किया है और मुझे आज तक ऐसी कोई किताब मिली नहीं जिसका investing मेथड काम नहीं करता। पर्सनली पीटर लिंच को मैं बाकी इन्वेस्टर के ऊपर ही रखता हूँ, क्योंकि उनके जो भी analysis मेथड है उसकी वजह से जब भी मैंने स्टॉक ढूंढ के निकाला उससे काफ़ी तगड़े गेन निकले। और ऑलमोस्ट जितने लोग देखेंगे जो आप पीटर लिंच के वर्क की तारीफ करते हैं वो भी आपको यही बात बताएंगे, क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने अमर राजा बैटरी, आयशर मोटर और बॉश जैसे शेयर खरीदे। यहाँ तक कि राकेश झुनझुनवाला, जिनको कि हम बादशाह कहते हैं दलाल स्ट्रीट का, उन्होंने भी अपने इंटरव्यू में कई बार One Up On Wall Street recommend किया है। उनका तो मानना था कि जितने भी लोग जिनको बिजनेस के बैकग्राउंड वगैरह समझ में नहीं आता उसको One Up On Wall Street ही पढ़नी चाहिए। उन्होंने ये भी जस्टिफाई किया था कि कैसे उनके, उनको खुद को One Up On Wall Street की वजह से काफ़ी तगड़े स्टॉक मिले थे। नए जो इन्वेस्टर है उनको लगता है कि जब देखो तब सारे के सारे लोग जो अपना ओपिनियन देते हैं investing के ऊपर में पीटर लिंच और विलियम नील का ही नाम लेते हैं। और इसकी वजह भी है क्योंकि इनकी किताबें वो सबसे पहली किताबें थी जिसको पढ़ने के बाद में बहुत सारे लोगों ने अपना पहला प्रॉफिटेबल स्टॉक उठाया था। दूसरी वजह यह है कि जब भी आप ऐसा स्टॉक देखते हैं जो पीटर लिंच और विलियम ओनील के आइडियोलॉजी को मैच करता है, सक्सेसफुली मैच करता है, वो बहुत ही मल्टी बैगर गेन निकलता है, उनकी स्टॉक हमेशा ही भागता है। अब आप देखेंगे कि पीटर लिंच के भी क्राइटेरिया को मैच किया था अग्रवाल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन और विलियम ओनील के भी क्राइटेरिया को मैच किया था और वो साल भर के अंदर ही तीन गुना बढ़ गया। आप सोचिए कि इस तरह का रिटर्न निकाल के देगा अगर कोई आपको स्टॉक, तो कौन ये नहीं बोलेगा कि भाई इनका investing मेथोडोलॉजी सुपीरियर था करके। एक और बात जो ध्यान में रखने लायक वो ये है कि जब तक आपको पता नहीं कि आप पी, आर ओ ई, डेट वगैरह ये सब आप क्यों देख रहे हैं, तब तक आपका ये देखने का कोई मतलब नहीं बनता। पहली बात तो ये सारे के सारे रिलेटिव नंबर है और अगर आप बगैर किसी के रिलेशन में आप इसको नहीं देख रहे तो आपको वैसे फायदा नहीं होने वाला। अब मेरा जो मेथड है जिसमें मैं इकोनॉमिक ट्रिगर को देखता हूँ तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है इन रेशियोज वगैरह को देखने की, मुझे कैश फ्लो देखने की भी ज़रूरत नहीं है। मेरे मेथड में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्टॉक ने अगर 52 वीक हाई बनाया है तो उसका बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट क्या कहता है, क्योंकि अगर ये स्ट्रांग है तो बिजनेस अपने इकोनॉमिक साइकिल में एंटर कर रहा है, तो ऐसे स्टॉक को बाय करने में कोई बुराई नहीं है।
यही लॉजिक टर्न अराउंड बिजनेस के ऊपर भी लागू होता है। कैसा है कि टर्न अराउंड बिजनेस अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से देखेंगे तो आपको ऐसा नजर आएगा कि सारे के सारे जो फंडामेंटल्स है उसके पूरे बिगड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी टर्न अराउंड इन्वेस्टर होते हैं जो सिर्फ टर्न अराउंड स्टॉक के ऊपर में इन्वेस्ट करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो लोग वही लॉस करने के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। उनके पास एक बेसिक आइडियोलॉजी है और उस आइडियोलॉजी को देखते हुए वो स्टॉक के नंबर्स देखते हैं। इसी वजह से हज़ारों स्टॉक में से वो ऐसे स्टॉक चुन के निकाल लेते हैं जिनके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं सक्सेसफुल टर्न अराउंड करने के। एक और बात जो ध्यान में रखने लायक है वो ऐसी है कि आपके सारे के सारे स्टॉक सक्सेसफुल नहीं होंगे। आपके हर दस स्टॉक में से दो ही तीन ही स्टॉक होंगे ऐसे जो ब्लॉकबस्टर सक्सेस निकालेंगे आपके लिए। आपके मेजोरिटी ऑफ जो स्टॉक रहेंगे वो आपके एक्सपेक्टेशन के हिसाब से परफॉर्म नहीं करेंगे और कुछ कुछ फेल होंगे। इसी वजह से आपको रिस्क मैनेजमेंट और स्ट्रेटजी की भी ज़रूरत होती है। बात ऐसी है कि मेरे ज़्यादातर जो दोस्त हैं जो मेरा स्टॉक पोर्टफोलियो देखते हैं वो देखते हैं कि मेरा ऑलमोस्ट सारे जो स्टॉक्स है वो परफॉर्म कर रहे हो। उनका ऐसा मानना है कि जब हम लोग ऐसा बोल रहे हैं कि भाई हंड्रेड परसेंट सक्सेस नहीं है तो तुम्हारे पोर्टफोलियो में सारे के सारे स्टॉक सक्सेसफुल कैसे नजर आ रहे हैं। पर उसकी वजह यह है कि हमारे पास में एक बहुत स्ट्रिक्ट सेलिंग रूल होता है और जैसे ही स्टॉक सेलिंग रूल को मैच करता है हम स्टॉक निकाल लेते हैं। ये बात सबके ऊपर लागू होती है और इसी वजह से जिनके पोर्टफोलियो में आपको सौ फीसदी सारे स्टॉक भागते हुए नजर आते हैं वो इसी वजह से दिखते हैं। एक बात ध्यान में रखिए, मेरा मेथड इकोनॉमिक ट्रिगर की वजह से जो 52 वीक हाई बनता है वहां पर बाय करने को लेकर, अगर आप ये सोचिए कि अगर मैं 52 वीक के ऊपर बाय कर रहा हूं तो मेरा सेलिंग रूल स्ट्रिक्ट होना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं होगा तो यूजुअली तो मैं लॉस लेने के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूं बोले तो भी चल जाएगा। हमारा आइडियोलॉजी ये है कि 52 वीक पे स्टॉक बाय करने के बाद ये ऊपर ही जाना चाहिए। इस हिसाब से हमारा सेलिंग रूल डिजाइन किया है, जिस वजह से ऐसा है कि सारे के सारे स्टॉक प्रॉफिट में नजर आते हैं। अब investing मेथोडोलॉजी ही उसी के ऊपर बेस है कि 52 वीक पे बाय करना है हमको, तो मेरा सेलिंग रूल स्ट्रांग होना चाहिए। ऐसा है कि investing थ्री स्टेप प्रोसेस है। पहला है analysis, दूसरा है रिस्क मैनेजमेंट और तीसरा है स्ट्रेटेजी। बात ऐसी है कि जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको analysis करना पड़ता है। analysis से हमको डायरेक्शन मिलती है, लेकिन जो भी डायरेक्शन है हमारी गारंटीड नहीं होती है। analysis काम करेगा इसका कोई गारंटी नहीं है, इसलिए हमको रिस्क मैनेजमेंट लगता है ताकि जब हमारे analysis के हिसाब से स्टॉक नहीं भागे तो हम तुरंत ही पोजीशन काट ले और अपना लॉस क्लियर कर ले। ज़्यादा लॉस लेने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद हम लोग ये देखते हैं कि हमारे कौन से स्टॉक भाग रहे हैं और जो स्टॉक भाग रहे हैं हम उसमें और ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करते हैं ताकि वो हमको ज़्यादा प्रॉफिट निकाल के दे, और इसके लिए लगती है हमको स्ट्रेटेजी। तो जब आपके तीनों स्टेप मैच करते हैं उसी समय आप पैसा बना सकते हैं। बात ऐसी है कि बहुत सारे लोगों को मल्टी बैगर स्टॉक मिलते हैं, टेन टेन टाइम भाग जाता है, इसके बावजूद उनका पोर्टफोलियो लॉस ही दिखाता है। और उसकी वजह यह होती है कि उन लोगों ने अपने लूजिंग ट्रेड निकाले नहीं होते, तो एक स्टॉक भागने के बाद में भी आपको प्रॉफिट नहीं होता। कई हद तक आपको देखा जाए कि रिस्क मैनेजमेंट और स्ट्रेटेजी पक्की हो तो आप दस में से एक भी भागे तो भी आप प्रॉफिट में ही रहेंगे।
तो इसी हिसाब से हम अपना रिस्क मैनेजमेंट और स्ट्रेटजी डिज़ाइन करते हैं कि हमको लॉस हो ही नहीं, और जो भी हमारा ब्लॉग बोलते हैं ब्लॉकबस्टर स्टॉक है, अगर वो एक भी हो तो भी हम प्रॉफिट में बैठे, क्योंकि अगर आप एक भी स्टॉक निकाल नहीं पा रहे तो आपका analysis बहुत ही घटिया है। दस में से एक या दो तो आपके ब्लॉकबस्टर निकलेंगे ही। एक और बात यह है कि बहुत सारे लोगों को सीखना नहीं होता, तो वो सोचते हैं कि हम लोग क्लोनिंग करेंगे, क्लोनिंग करके पैसा बना लेंगे। खैर बुरा कुछ नहीं है, लेकिन एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि क्लोनिंग में भी हद से ज़्यादा आलस ठीक नहीं है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आप जिस भी इन्वेस्टर को फॉलो कर रहे हैं उसकी investing आइडियोलॉजी क्या है, क्योंकि वो खरीदता है तब आपको पता होता है, लेकिन जब वो बेचता है तब आपको पता नहीं चलता। और ऐसा इसलिए नहीं है कि भाई कि न्यूज़ मीडिया बहुत कमी नहीं है कि जब बाय करते उस समय बताते, सेल करते इसलिए नहीं बताते। कैसा है बाय और सेल स्टॉक मार्केट में क्रिकेट में बैटिंग और बॉलिंग की तरह है। बैटमैन कुछ भी करे उसका न्यूज़ बनता है, बॉलर जब तक आतंक नहीं बचाता तब तक के कोई न्यूज़ नहीं बनती। और सेम चीज़ न्यूज़ में भी बाय सेल को लेकर है। बुल्स जो है वो न्यूज़ बनाते हैं, बियर्स जब तक आतंक नहीं बचाते तब तक उनका न्यूज़ नहीं बनता। तो इसमें किसी की गलती नहीं है। बात ऐसी है कि जब आपके जो फेवरेट इन्वेस्टर है, जैसे कि मेरे विजय केडिया है, विजय केडिया का बेसिक investing आइडियोलॉजी है कि हाई कन्विक्शन स्टॉक बाय है जिनके पास प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है। जैसे उनका है करंट का जो स्टॉक है वैभव ग्लोबल, जब उन्होंने बाय किया तो मैंने बाय कर लिया क्योंकि मेरा उनका फॉलोअरशिप है, मैं वो ऑलमोस्ट जितने स्टॉक बाय करते हैं मैं फॉलो करता हूँ, और मुझे लगता है कि अगर उनकी investing आइडियोलॉजी के हिसाब से स्टॉक सही है तो मैं यूजुअली बाय करता हूँ। और investing करने के लिए विजय केडिया का जो बेसिक आइडियोलॉजी वो ये है कि बिजनेस कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस होना चाहिए, दूसरा वोलेटिलिटी ड्रॉप होनी चाहिए स्टॉक की परफॉर्मेंस के बाद में, और उसके बाद में वो उसको बाय करते हैं क्योंकि उसका प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड हो जाता है पीछे में परफॉर्म करने का। उनका analysis मेथड में आपको जो भी स्टॉक दिखेंगे वो ट्रेडिशनल मेथड से आपको एक्सपेंसिव लगेंगे क्योंकि वो बुक वैल्यू के ऊपर होते हैं, उनका पीई भी ऊपर होता है। वैभव ग्लोबल का पी पैंतीस का है। अब अगर आप उस करंट में से इवेल्यूशन देखेंगे तो आपको स्टॉक महंगा ही नजर आएगा, लेकिन अगर हम फ्यूचर के हिसाब से देखें तो वो स्टॉक इतना महंगा नहीं है। सिर्फ इतना है कि कोई गारंटी नहीं है कि ये प्रूवन परफॉर्मेंस है तो आगे भी परफॉर्म करेगा, लेकिन अगर हम लोग रिस्क मैनेजमेंट इस पर सही ढंग से अप्लाई करें तो हमारे लॉसेस कम हो सकते हैं। जो रिस्क मैनेजमेंट मैं अपने मेथड पे अप्लाई करता हूँ वो विजय केडिया के मेथड पे काम नहीं करेगा क्योंकि हमारी investing आइडियोलॉजी सेपरेट है। तो जब आप हाई कन्विक्शन स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो आपका जो पोर्टफोलियो हो वो कॉन्सेंट्रेटेड होना ज़रूरी है। इस वजह से जो भी स्ट्रेटजी मैं विजय केडिया के स्टॉक को क्लोन करते हुए लगाऊंगा वहाँ पे मेरा भी एक कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो को चलने वाला जो स्ट्रेटेजी है वही होना चाहिए। तो एक बात ध्यान में रखिए कि ब्लाइंडली आप क्लोन करेंगे तो आपको नुकसान होगा ही होगा। ब्लाइंडली इन्वेस्ट मत कीजिए। अगर आप किसी भी इन्वेस्टर को क्लोन कर रहे हैं तो सबसे पहले पता कीजिए कि उनका investing आइडियोलॉजी क्या है। इतना भी आलस करना ठीक नहीं है। एक बात ध्यान में रखिए कि एक मैजिशियन थे रॉबर्ट टर्नर नाम के, कभी देख नहीं सकते थे कि वो क्या मैजिक ट्रिक कर रहे हैं, वो खुद नहीं देख सकते थे। उनका ऐसा मानना था कि आलस दुनिया की सबसे बड़ी डिसेबिलिटी है, मेरा अंधा होना नहीं। अगर आप आलस करेंगे तो आप सक्सेसफुली क्लोन भी नहीं कर पाएंगे। क्लोनिंग भी करना हो तो भी थोड़ी स्टडी रखिए बैकग्राउंड में। फाइनली इन्वेस्टर साइकोलॉजी जो होती है, हर किताब में होती है कुछ ना कुछ करके किताब के अंदर में, वो फालतू नहीं होती। आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ऑलमोस्ट बहुत सी जो बातें उसमें लिखी है वो सौ फीसदी सही है। अब जैसे बिल मिलो ने वैल्यू इल्यूजन के बारे में बताया, उन्होंने बताया कि बहुत सारे लोग बगैर बैकग्राउंड थ्योरेटिकल मॉडल के पी बुक वैल्यू वगैरह देखना चालू करते हैं और ये सोच के वो एक घटिया स्टॉक उठाता है कि वो एक वैल्यू स्टॉक उठा रहा है, फिर उनको नुकसान हो जाता है और वो को समझ में नहीं आता कि क्या हुआ। इसको वो वैल्यू इल्यूजन बोलते थे और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है समझने के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा करते भी हैं। दूसरा है इकोनॉमिक मोट। इकोनॉमिक मोट जो शब्द है वॉरेन बफेट ने फेमस किया था। उनके हिसाब से इकोनॉमिक मोट बिजनेस के वो ट्रेट है जिसकी वजह से वो अपने कंपटीशन के ऊपर में अपना दबदबा बनाए रखता है। अब बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है इकोनॉमिक मोट बोले तो लो वैल्यू हो गया, ऐसा नहीं है। लो वैल्यू कोई ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से बिजनेस अपने कस्टमर के सामने ब्रैग कर सकता है कि ये हमारा प्रोडक्ट है और ये हमारे कंपटीशन से बेटर प्रोडक्ट है। अब सोचिए कि किसी बिजनेस को तीन बार लगातार प्रोडक्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिलता है, तो कोई भी बिजनेस अपने ऐड में दस बार वही बात बताएगा, प्रोडक्ट के ऊपर छाप के देगा, यहाँ वहाँ पोस्टर लगाएगा कि हमारे लगातार तीन साल प्रोडक्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला। अब ऐसा होगा कि जब कस्टमर प्रोडक्ट को देखेगा तो उसका तो ये मानना रहेगा कि दूसरा जो कंपटीशन है उसका प्रोडक्ट इसके प्रोडक्ट से इंफीरियर है करके इसको मिला और उसको नहीं मिला, तो ये उसको किसी भी तरह से एक इकोनॉमिक एडवांटेज दे देगा, क्योंकि कस्टमर को जब प्रेफर करने की बारी आएगी तो वो प्रोडक्ट ऑफ द ईयर को बाय करेगा, उसके कंपटीशन को नहीं। तो ये भी इकोनॉमिक मोट का काम कर सकता है। मोट कोई भी ऐसी चीज़ है जिसके बारे में बिजनेस ब्रैग कर सकता है कस्टमर के सामने में, या कोई ऐसी चीज़ हो सकती है जिसकी वजह से बिजनेस को अपने कंपटीशन के ऊपर में एक लॉन्ग टर्म एडवांटेज मिलता है प्रोडक्ट सेलिंग के लिए। वैसे ही है myopic loss aversion. Myopic loss aversion में कैसा होता है कि किसी बंदे को जो स्टॉक खरीदता है नुकसान होने लगता है तो वो स्टॉक नहीं बेचता, ये सोचता है जब ऊपर आ जाएगा तब मैं निकाल दूंगा। उसी तरह किसी का जो स्टॉक रहता है भाग जाता है, बहुत जम के भागता है, और जब वो ऊपर जाता है तो सोचता है कि और ऊपर जाएगा और मैं नहीं निकालूंगा। फिर वो नीचे आता है, फिर वो सोचता है जब थोड़ा रिकवरी होगा तब निकाल लूंगा। इस चक्कर में वो स्टॉक निकालता ही नहीं, और हर बार ये लोग लॉस ही लॉस बनाते हैं, चाहे उनका analysis चले या ना चले। तो प्रैक्टिकली इसी को हम मायोपिक लॉस एवर्जन कहते हैं, जिसमें बंदा सेल करने को तैयार नहीं होता क्योंकि उसको लगता है कि और प्रॉफिट होगा या कुछ भी करके उसका लॉस रिकवर हो जाएगा। बहुत ही खराब साइकोलॉजी है, बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। बिहेवियर फाइनेंस का सबसे बेसिक थ्योरीज में से एक है मायोपिक लॉस एवर्जन। फाइनली जो बहुत डेंजरस साइकोलॉजी है इन्वेस्टर साइकोलॉजी, वो है एक्सपोजर इफेक्ट। इसमें लोग बायस्ड हो जाते हैं जो भी बिजनेस रहता है उसको देखते हुए, क्योंकि उसके बिजनेस का जो नाम है या बिजनेस से जुड़े लोग हैं वो किसी तरह से पॉपुलर है या आपको फैमिलियर लगते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल है थेरानोस, जो एक कैलिफोर्निया की कंपनी है, ब्लड टेस्टिंग कंपनी। अब बात ऐसी थी कि उनके जो सीईओ थे उनको लोगों ने बड़ा प्रमोट किया कि वो ब्लड टेस्टिंग कंपनी के स्टीव जॉब्स है, एलिजाबेथ होम्स नाम था उनका। उन्होंने कोई एक ऐसा प्रोडक्ट निकाला था कि स्मॉल वॉल्यूम ब्लड टेस्टिंग करेंगे हम लोग, जो करंट टेक्नोलॉजिकल स्टैंडर्ड के हिसाब से प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल था। बिजनेस ने 400 मिलियन डॉलर्स मार्केट से उठाए, टोटल नेटवर्थ बिजनेस की 9 मिलियन आकी गई, पर बाद में जाके वही होना था, फ्रॉड प्रोडक्ट था, फ्रॉड ही निकला। अभी इन्वेस्टर्स को फ्रॉड के लिए उसके ऊपर में केस कर रहे हैं। एक्सपोजर इफेक्ट में ऐसा होता है कि हम लोग बिजनेस के बारे में अननेसेसरीली बायस्ड हो जाते हैं, बावजूद इसके कि बिजनेस के पास ऐसा कुछ भी नहीं होता जिसकी वजह से वो बिजनेस सक्सेसफुल होगा। अब ऐसा हुआ था कि इन्वेस्टर्स इसके तरफ बायस इसलिए हो गए थे कि थेरानोस, एलिजाबेथ और होम्स किसी वजह से पॉप कल्चर से जुड़े हुए नाम है उनके यहाँ पे, और मेंटली अटैक किया गया ऐसा सब्जी इन्वेस्टर्स के ऊपर में एडवर्टाइजिंग वगैरह की मदद से, ताकि वो बेवकूफ़ बने उसका स्टॉक खरीदने के लिए। एक्सपोजर इफेक्ट के जो इफेक्ट्स है वो स्विट्जरलैंड ने स्टडी किए थे, जहाँ पे उनको पता चला था कि पॉपुलर नेम्स है जैसे इमी, स्विस फर्स्ट और कॉमेट बड़े आसानी से लोगों का ध्यान खींच लेते हैं, जहाँ तक कि जो डिफिकल्ट नाम है बिजनेस के वो बिजनेस लोगों का अटेंशन नहीं खींच पाते, जबकि वो अच्छे बिजनेस होते हैं। इसलिए One Up On Wall Street में भी पीटर लिंच ने ये बात बताई थी कि जो अच्छे बिजनेस होते हैं उनके नाम अनइंटरेस्टिंग होते हैं और वो जो काम करते हैं वो भी हमें इंटरेस्टिंग नहीं लगते। अब एग्जाम्पल देने के लिए उन्होंने बताया था कि एक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी थी, नाम ही सुनते हुए आधे इन्वेस्टर लोगों ने पीछा हाथ कर लिया, बोले संडास साफ करने वाली कंपनी के अंदर में हम लोग पैसे नहीं डालेंगे। पर सोचने वाली बात है, दुनिया में हर कोई संडास जाता है तो उनका बिजनेस तो कभी आउट ऑफ बिजनेस जा ही नहीं सकता। तो बोले ये बात थी वो सोचने लायक थी। हम लोग हमारे मितने बैठे रहते हैं और हमारे हाथ से अच्छा बिजनेस निकल जाता है। एक्सपोजर इफेक्ट जो शब्द है रॉबर्ट ज़ेलज़निक ने कॉइन किया था, और ये फेमस भी इसी वजह से हुआ है क्योंकि लोगों को बस नाम के ऊपर में investing में बेवकूफ़ बनाना आसान हो गया। अब जैसे मुझे समय मिलता है वैसे मैं कोशिश करूंगा कि जितने इन्वेस्टर्स की किताब मैंने पढ़ी है उनकी investing मेथोडोलॉजी, आइडियोलॉजी और उनके द्वारा दिए गए investing साइकोलॉजी जो भी है मैं वीडियो में आपके सामने रख सकूं। लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है कोई भी वीडियो ओरिजिनल किताब में जो भी वर्क दिया हुआ है किसी भी ऑथर का उसको मैच नहीं कर सकता, क्योंकि वो सालों का एक्सपीरियंस है, एक बंदा पढ़ के आपको बताए भी तो क्या बताए। और इसलिए मेरा ऐसा मानना है कि आप जहाँ तक हो सके बुक खरीदने की कोशिश करिए, चीप ट्रिक काम नहीं करती।
आप ऐसा सोचिए कि आप बिल्डिंग के ऊपर खड़े हैं और आपको बताया गया कि आपको दूसरे बिल्डिंग पे जाना है और आप वहाँ गए तो आपको पैसे मिलेंगे। investing इसी टाइप से इमेजिन किए कि यही चीज़ है। अब आपके बीच में एक बंदा है गजानन नाम का, वो जाता है छलांग मार के सीधे बिल्डिंग से दूसरे साइड चला जाता है। सब लोग देख के खुश हो जाते हैं, अरे वाह एक ही छलांग में पहुंच गया वहां पे। सब लोग YouTube पे वीडियो ढूंढने लगते हैं कि एक ही छलांग में बिल्डिंग कैसे फांदे, और वो एक एक करके लोग जाना लगते हैं, YouTube पे वीडियो देखते हैं, ये कूदा वो कूदा, एक ऐसे कर करके सारे लोग गिर के मरने लगते हैं। वहाँ एक ही होशियार बंदा होता है गणेश राव, वो लिफ्ट से नीचे जाता है और दूसरे साइड से लिफ्ट से बिल्डिंग में पहुंच जाता है। तो वहाँ आखिर में दो ही लोग पहुंचते हैं। और जब आप गणेश राव को पूछेंगे कि बाकी लोग कूद रहे थे तो तुम लिफ्ट से क्यों आए, तो उसका जवाब रहता है कि दिखने के लिए ऐसा लगा कि आदमी एक झटके में कूद गया, और ये बिल्डिंग से उसको यहाँ कूदने के लिए उसको सात से आठ साल का समय लग गया। उस हिसाब से मुझे सिर्फ पंद्रह मिनट लगे और मैं जल्दी पहुंचा हूँ। तो एक बात ध्यान में रखिए कि जो किताबें जो आप पढ़ेंगे वो आपके लिए लिफ्ट का काम करेंगी। जो एनालिस्ट को हम लोग टीवी वगैरह पे देखते हैं जो पॉपुलर बन के बैठे हुए हैं, सच बात यह है कि उनके पास में एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, साथ साथ आठ आठ साल तक के उन लोगों ने डिग्री और मैनेज जो भी है एजुकेशन क्वालिफिकेशन लेने को लगा है। तो आप बिल्कुल भी ये मत सोचिए कि भाई किसी तरह से आप उनकी तरह investing कर सकते हैं, पॉसिबल नहीं है। स्किल लेवल उतना डेवलप करने के लिए उनको सालों लग गए, उतना एजुकेशन क्वालिफिकेशन लग गया। तो मेरा आपको यही बोलना होगा, जहाँ तक हो सके किताबें पढ़िए। मैं वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं फिर भी आपको यही सजेस्ट दूंगा कि बुक्स के अलावा आपके पास कोई बेटर आइडिया है नहीं। investing एक्सपीरियंस बेस्ड सब्जेक्ट है और जब तक आप एक्सपीरियंस करेंगे नहीं आपको थोड़े बहुत लॉसेस होंगे। लॉस होने के बाद आप ये सोचेंगे कि किस तरह से मैं ये लॉस अवॉइड कर सकता था, उस तरह से आप बेटर रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज बनाएंगे और ऐसे कैसे आप धीरे धीरे सीख लेंगे। याद रखिए, रियल एफर्ट के ऊपर में आपके पास और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। आप जो भी चीप ट्रिक ढूंढने जाएंगे आपको नुकसान ही नुकसान होगा। आप चीप ट्रिक से पैसा नहीं बना सकते स्टॉक मार्केट में। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।